तो काहे आंदोलन होता है रे भाई?
छः छः महीने से तो हो ही रहा है।
अरे भाई नौकरी देता तो काहे आंदोलन होता? एग्जाम काहे नहीं हुआ आज तो? एक को क्या कर दे रहा है छात्र? छात्र का तो ऐसे भी बात नहीं सुन रहा है वो, छात्र का बात ऐसे भी नहीं सुन रहा है, उसको एग्जाम एग्जाम ले लेना चाहिए।
अभी दूसरा दूस, दूसरा काम में बीच।
एग्जाम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए?
हाँ लेना चाहिए, ले, लेगा हाँ।
तो काहे नहीं लिया? आदमी को मैनिफेस्टो में दिखाती है हम ये करेंगे ये करेंगे, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू करेंगे, और बाद में जैसे ही सरकार बन जाता है वहाँ जाने के बाद हम लोग अपना मन मर्जी करते हैं।
हाँ।
ये बहुत गलत चीज़ है। आप वहाँ जाने के बाद मन मर्जी जो मन कर रहा है तो हला niyojan niti बना, ऐसा होता है? वैसा नहीं होता है। आप यहाँ लिखिए, वोट मांगते टाइम बोलिए ना जी हम जो जो मन मर्जी छात्र लोग है वो सबका होगा।
सरकार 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 तो सरकार तो बना रहा है।
और हम लोग जैसे गरीब छात्र जो दस बारह घंटा आई आधा टाइम काम करता है और आधा ड्यूटी करके जो पढ़ता है उसका नौकरी यहाँ नहीं होगा। संवैधानिक बात बोल देंगे तो मेरे ऊपर क्या होगा जानते हैं?
वही
एफ I R होगा, कानूनी कार्रवाई होगा जी। और उन लोग चार पांच बार असंवैधानिक नीति बनाया, असंवैधानिक नीति काहे उन लोग के ऊपर कानूनी कार्रवाई नहीं हो रहा है?
पुलिस पकड़। हाँ नियम।
ऐसा संविधान में संशोधन करे, संविधान में संशोधन करके जो भी राज्य सरकार असंवैधानिक niyojan niti बनाएगी।
हाँ कार जोहार। झारखंड में अभी niyojan niti को लेकर बहुत सारे आंदोलन हो रहे हैं, बहुत छः महीना से आंदोलन चलता जा रहा है। अभी हमारे साथ दो युवक हैं और ये छात्र हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्र हैं। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे आखिरकार इस सरकार ने इतना दिन, कितना दिन हुआ आपका एज हुआ नहीं, आप फॉर्म भरते हैं ना?
मेरा अभी बाईस साल हो गया। भरते हैं फॉर्म और इस बार उत्पाद सिपाही भरे हैं और अभी सी जी एल भी डालेंगे।
अच्छा, मतलब पढ़ने लिखने वाले छात्र हैं, इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस सरकार ने इन्हें कितना कुछ दिया है, कितना कुछ वैकेंसी लाया है और कितना कुछ वैकेंसी में ये अपना हथकंडे अपना चुके हैं। जी सबसे पहले जोहार,
जोहार।
क्या करते हैं अभी फ़िलहाल में,
फिलहाल में तैयारी करते हैं हम जैसे J S S C C G L का।
कौन चीज़ का? General competition. अच्छा, तो hemant soren से जिस उम्मीद के साथ आप उसको सत्ता पे बैठाए थे, क्या लगता है कि वो उम्मीद आप लोग का पूरा हो रहा है?
पूरा नहीं हो रहा है, उम्मीद पूरा चकनाचूर हो गया है। बहुत कष्ट से माँ बाप पैसा दे के पढ़ाता है। हम सोचे थे कि दो हज़ार तेईस में किसी भी हाल में नौकरी हो जाएगा, लेकिन इस तरह का साठ चालीस का niyojan niti में देखने को मिल रहा है कि नौकरी तो नहीं होगा।
अच्छा,
है कि जित
तो कहा सरकार की तरफ से एक बयान आता है कि नौकरी नहीं है और है तो भेल बकरी सब चलाओ, तो वो सब करने के लिए आप रेडी हैं क्या?
कितना गंदा बात बोलते हैं मुख्यमंत्री। ये सब बोलने का बात है छात्र को कि मुर्गी चराए बकरी चराए।
तो कितना कितना को नौकरी देगा सरकार?
ए भाई जितना को नौकरी एक तो होता है ना, एवरेज का देना तीन चार लाख, जितना जो तेज है, जो तेज स्टूडेंट है उसका हो जाएगा नौकरी।
अभी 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 तीन।
सबका बच, सब बच्चा का तो नौकरी नहीं होगा, ये कंफर्म है।
हाँ।
ये हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, पूरा दुनिया जानता है कि सब बच्चा का नौकरी नहीं होगा।
हाँ। हाँ।
तैयारी क्यों करते हैं हम लोग कंपटीशन का? कंपटीशन का तैयारी इसलिए किया, नौकरी लेने के लिए नहीं, तैयारी इसलिए करते हैं कि वही अभी पचास को वैकेंसी आएगा तो पचास को में हम लोग कंपटीशन में बैठ के क्वालिफाई हो, हाँ उसी में से हम लोग का रैंक हो, तब हम पढ़ते हैं।
नौकरी लेने के तो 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 जब वैकेंसी आता है तो बैठते काहे नहीं है? फालतू का बखेड़ा खड़ा कर देते हैं सिक्सटी फोर्टी को लेकर, अब वैकेंसी आ रही है जिस वजह से हम लोग नहीं करेंगे, काहे ऐसे करते हैं?
वैकेंसी कितना आया हुआ है आपको पता है? उत्पाद सिपाही में साढ़े पाँच सौ एवरेज का है लगभग, और उसमें साठ चालीस का नीति होगा,
हाँ हाँ।
अच्छा, उसमें से बाहर का भी होगा।
साठ परसेंट बाहर का, चालीस ओपन है जी, बाहर का का ओपन है, पूरा भारत का open to all चालीस।
अच्छा, open to all,
और इसमें भी साठ परसेंट में भी यहाँ पर तो देख रहे हैं बिहार यूपी वाला यहाँ पर अपना स्थानीय नीति सब बना रहा है और खुलेआम बन रहा है, सब जान रहा है, ये सब ये सब नहीं चलेगा।
मतलब मतलब बाहर से आके यहाँ स्थानीय नीति मतलब ये सब प्रमाण पत्र सब बना रहा है।
सब यहाँ खुलेआम बनता है, खुलेआम, ये सब कोई चोरी छुपे वाला बात नहीं है, सब सब जानता है, सब आदमी परेशान है, तंग आ गया है। और एक चीज़ हम झारखंड सरकार को बता देना चाहते हैं कि आप वोट मांगते टाइम आदमी को मैनिफेस्टो में दिखाती हैं हम ये करेंगे ये करेंगे, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू करेंगे, और बाद में जैसे ही सरकार बन जाता है वहाँ जाने के बाद हम लोग अपना मन मर्जी करते हैं।
हाँ। हाँ,
ये बहुत गलत चीज़ है। आप वहाँ जाने के बाद मन मर्जी जो मन कर रहा है तो हला niyojan niti बना, ऐसा होता है, वैसा नहीं होता है। आप यहाँ लिखिए, वोट मांगते टाइम बोलिए ना जी हम जो जो मन मर्जी करेंगे।
सरकार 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 तो सरकार तो बना रहा है।
सरकार अलग चीज़ है, सरकार बना रहा है। सरकार क्या क्या बोल के बनाया था? सरकार साफ साफ लिखा है उन्नीस सौ बत्तीस लागू करेंगे, पाँच लाख रोजगार देंगे, और वहाँ जाने के बाद साला मनमर्जी करता है हम लोग, किसी का बात नहीं सुनता है।
आप हमेशा आंदोलन आंदोलन ही करेंगे तो फिर रोजगार कैसे देगा सरकार?
आंदोलन हर हमेशा होता है आंदोलन।
वही तो हो रहा है, छह महीना छह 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 महीना से तो हो ही रहा है।
नौकरी आज से देता तो काहे आंदोलन होता है रे भाई? अरे भाई नौकरी देता तो काहे आंदोलन होता? एग्जाम काहे नहीं हुआ आज तो? एको को क्या कर दे रहा है छात्र? छात्र का तो ऐसे भी बात नहीं सुन रहा है वो, छात्र का बात ऐसे भी नहीं सुन रहा है, उसको एग्जाम एग्जाम ले लेना चाहिए।
अभी दूसरा दूस, दूसरा काम में बिजी।
एग्जाम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए?
हाँ, लेना चाहिए, ले, ले लेगा ले, अभी इलेक्शन इलेक्शन आ रहा है, अभी लेगा, टेंशन मत।
तो काहे नहीं लिया? अभी लेगा, इलेक्शन आ रहा है तो लेगा।
आप अभी आंदोलन कर रहे हैं, आपके पढ़ाई लिखाई करके वहाँ इलेक्शन आ रहा है, आप पता है ना वैकेंसी आएगा।
हम लोग सब जानते हैं, हम लोग भी स्टूडेंट और हम लोग आकलन कर रहे हैं कि क्या होगा यहाँ।
हाँ। हाँ।
यहाँ सरकार का मंशा है कि इलेक्शन पहुँच रहा है, हम किसी तरह से दो चार को वैकेंसी क्लियर कर दें, इसका इच्छा है।
हाँ। हाँ,
और वही सब मार्केटिंग करेगा इलेक्शन टाइम कि हम इतना रोजगार दीजिए, हाँ कि हम इतना रोजगार दिए है क्या हो कि ये सब कुछ नहीं, बे बेफालतुआ बात है ये सब।
प्रोपेगेंडा मतलब फैलाएगा।
जो पढ़ेगा तेज स्टूडेंट का यहाँ नौकरी होगा इस ई नीति में, जो तेज है, जो टॉपर टॉपर छात्र लोग है वो सब का होगा।
हाँ। हाँ,
और हम लोग जैसे गरीब छात्र जो दस बारह घंटा आई आधा टाइम काम करता है और आधा ड्यूटी करके जो पढ़ता है उसका नौकरी यहाँ नहीं होगा, ये तो पक्का तय है।
तो तो सरकार से आप क्या बोलना चाहेंगे कि कि आपका दर्द और पीड़ा को हम समझ सकते हैं।
सरकार से हम तत्काल मांग करते हैं कि आप स्थानीय नीति बनाइए ना जी। झारखंड कौन झारखंड शब्द उठा लगा,
बना रहा है तो जी, लेकिन रद्द कर दे रहा है, क्या करेगा सरकार ही?
झारखंड शब्द तो कौन रद्द करेगा? उठो, झारखंड नहीं है, आप देख रहे हैं ना फॉर्म सब में, अभी दिखाएंगे आपको सी जी एल का फॉर्म यहाँ।
तो नहीं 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 मत दिखाए, हम बाद में दिखा दीजिएगा।
आप लोग इन लोग नौटंकी बना दिया है झारखंड को, ऐसा नहीं होता है।
हाँ,
झारखंड ये झारखंड है ये नहीं है, झारखंड का फॉर्म नहीं है, ये सब पता नहीं है, किसी को पता नहीं है कहाँ का फॉर्म है।
कहाँ कहाँ का है, कहाँ का झारखंड?
उठो, भारत लिखा हुआ आ रहा है, शायद भारत का होगा, लेकिन झारखंड का फॉर्म नहीं है, ये पूरा तय है, आप जान लीजिए। ये सब खाली तम नौटंकी बना दिया है सरकार, छात्र बर्बाद हो जाएंगे।
तो
इसीलिए हम आपसे इस न्यूज़ चैनल के माध्यम से निवेदन करेंगे कि हम छात्र हैं, मेरा बहुत बड़ा दर्द है और हम तैयारी करते हैं।
जी
ये हवा बेतुकिया हम लोग बात नहीं करते हैं, हवा हवी में नहीं, हम तैयारी करते हैं, रात दिन साला मेहनत करते हैं, समझा।
हवा हवाई में बात नहीं कर रहे।
और नौकरी नहीं होगा तो क्या स्थिति होगा मेरा, वो सब सोचना चाहिए उन लोग को।
सही बात, सही बात।
और हम तो वही तो बता बता दे रहे हैं कि हम लोग इलेक्शन टाइम बड़ा बड़ा दिखाएगा और वहाँ जाने के बाद मनमर्जी करता है, ये तो बहुत गलत चीज़ है जी।
हाँ
और हम बता देंगे ये बार बार अभी हम आपके न्यूज़ चैनल में तीन चार को असंवैधानिक बात बोल देंगे तो मेरे ऊपर क्या होगा जानते हैं?
हाँ हाँ,
एफ I R होगा, कानूनी कार्रवाई होगा जी। और उन लोग चार पांच बार असंवैधानिक नीति बनाया, असंवैधानिक नीति बनाया कि नहीं?
पुलिस पक हाँ
कुछ नियम काहे उन लोग के ऊपर कानूनी कार्रवाई नहीं हो रहा है?
हाँ बना है बना।
ऐसा संविधान में संशोधन करे, संविधान में संशोधन करके जो भी राज्य सरकार असंवैधानिक niyojan niti बनाएगी उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगा।
हाँ हाँ
इससे संसद बैठक करके संविधान में संशोधन करके ये नियम तो लागू करे और सब सजा दे।
हाँ तो सरकार सर, नहीं सरकार कहीं ना कहीं क्या लगता है कि वो किसी के कारण दबाव में है जिस वजह से ये सब नीति सुधार नहीं कर पा रही है।
ये सब
हालांकि सरकार की अगर मानसा हो तो बहुत क्षण भर में हो जाएगा, लेकिन वो किसके दबाव में है, आप इस पर कुछ टिप्पणी करना चाहेंगे?
ये दबाव तो हमको ज्ञान नहीं है उतना, हम लोग नेतागिरी तो नहीं करते हैं तो कैसे जानेंगे उसका कौन दबाव है कि क्या है।
हाँ
इतना जानते हैं कि नौकरी नहीं दिया भैया, ये साफ है, साढ़े तीन साल गुजर गया, कोई नौकरी नहीं, बेतुका ज़िंदगी गुजर रहा है हम लोग का।
हाँ हाँ
और इस साल नौकरी नहीं हुआ तो दो हज़ार सत्ताईस में नौकरी होगा, शादी करेंगे जी।
शादी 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 तो कर ले,
इस साल नौकरी नहीं हुआ तो शादी करेंगे।
दुल्हन कौन देगा आपको बिना नौकरी के?
दुल्हन यही तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जी दुल्हन का।
तो
दुल्हन ऐसा थोड़ी है कि बेरोजगार को शादी नहीं हो रहा है, शादी हो रहा है लेकिन समझ रहे हैं ना तो।
वैसे हाँ समझ रहे हैं। तो चलिए भाई साहब का दर्द समझ के, दुख और दर्द को समझ के थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। हालांकि सरकार से हम निवेदन करना चाहेंगे इनकी बातों को सुना जाए, और ये इस आदमी का बात अकेला का नहीं है, पूरे झारखंड के नवयुवक और युवा जो छात्र छात्राएं तैयारी कर रहे हैं वो सब का दर्द।